Mai apna path yad karunga। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए हम इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों, जिस भी हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ गा, गी, गे आए, ऐसे सेंटेंस फ्यूचर टेंस के सेंटेंस होते हैं। जैसे कि इस सेंटेंस में अंत में है याद करूंगा, तो ये futureindefinitetense का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureindefinitetense के अफर्मेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है मैं, तो पहले मैं की इंग्लिश लिखेंगे आई, मैं को इंग्लिश में कहते हैं आई। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लिखना है शैल या विल में से कोई एक। तो जब सब्जेक्ट आई हो तो आई के साथ हमेशा शैल का प्रयोग किया जाता है ग्रामर के हिसाब से, लेकिन आज की स्पोकन इंग्लिश में आप आई के साथ विल का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हमने आई के बाद शैल का प्रयोग किया है। उसके बाद वर्ब लिखना है, इसमें वर्ब है याद करूंगा यानी कि याद करना। याद करना को इंग्लिश लर्न भी लिख सकते हैं। जनरली लर्न का मतलब होता है सीखना, फिर भी आप यहाँ पे शैल के बाद लर्न का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा वर्ड होगा, अदर ऑब्जेक्ट होगा, उसे लिखना है। तो यहाँ पे है अपना पाठ, तो पहले अपना के मीनिंग लिखेंगे, या जब सब्जेक्ट मैं हो तो मैं के लिए अपना के मीनिंग हो जाता है माय पार्ट यानी लेसन। तो लर्न के बाद लिखेंगे माय लेसन। मैं अपना पाठ याद करूंगा, इसकी इंग्लिश होती है I shall learn my lesson. I shall learn my lesson. दोस्तों, इसी तरह की और भी hinditoenglishtranslation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं। Thank you for watching.